और बढ़ते आगे तो आयोध्या दोरे पर सीम योगी आदतनाथ आज ही पहुँचेंगे प्रान प्रतिष्ठा की तैयारी का जाजा लेंगे हनमानगडी में दर्शन पूजन भी करेंगे भगवान रामलला का आशिरवाद लेंगे आयोध्या के नए स्टेशन का भी जाजा लेंगे प्रान प्रतिष्ठा की तैयारी का जाजा लेंगे और संथ कभी नगर के बाद आयोध्या में एस योगी आदतनाथ आपको नज़र आएंगे सबसे पहले हन्मान गड़ी में हाज़िव लगाएंगे मंत्री होगी आज इतना थोड़ी देर बाद जो है आयोध्या के तमाम जो विकासी कारी ओजना है उसका दिश्ड़ करने के लिए पहुचेंगे और एरपोर्ट सहीद रेलवे स्टेशन का दिश्ड़ किया जाएगा इस वक्त हम आयोध्या के इस माडर रेलवे स्टेशन पर है मौझूद है जो एक भगविता के साथ तयार किया गया है और 30 दिसंबर को प्रधा मंत्री नरिन मोदी के द्वारा इसका जो है लोकार पड़ किया जाएगा आपको तस्वीर हम दिखाने जाएगे किया रेलवे स्टेशन का या स्वरूब जो भगविताक बनाया गया है या तमाम सुविधायें तैयार की गई है या त्रियों के लिए तमाम वो बेवस्थाएं हैं जो एक आदार्बूत नई समयचना के तैयत जो आधुलिक तक्रीकी से तयार किया गया हम इसमें रेलवे स्टेशन के अंदर चलते हैं वहां की बेवस्थाएं भी आपको हम दिखाते हैं कि यहां पर जो बेवस्थाएं हैं किस प्रकास से दी गई है लेकिन उसके पहले यहां जो शुरक्षाएं हैं परियात शुरक्षा दोस्ता बनाई गई है थोड़ी देर बाद जो है मुक्यमंत्रियोग आधितनात आयोध्या पहुचेंगे रेलवे स्टेशन के अंदर प्रवेश कर रहे हैं और यहां पर हम आपको दिखाते तस्बीर क अब भबे रेलवे स्टेशन का सुरूप तयार किया गया है थोड़ी देर बाद मुक्यमंत्रियोग आधितनात यहां आयोध्या पहुचेंगे आयोध्या में जहां जो विकास की तमाम योजनाय है उसका निरिच्छड किया जाएगा तो इसके साथ ही जो इस बिल्डिंग क की ब्यवस्ता है और तमाम जो ब्यवस्ताएं आधिनिक रेलवे स्टेशन की जानी थी हूँ सम ब्यवस्ताएं तयार करें इसके साथ ही एक सबसे देश का ही नहीं प्रदेश का सबसे बड़ा टनल भी एक एर कंकोर्स को भी तयार किया जा रहा है थोड़ी देर बाद मुक् मुख्यमंत्री योगी आधितनात अपसे थोड़ी दिर बाद आयोध्या के रामकथा पार्क इस्तित हैली पैड पो उतरेगा इसमें हम यहाँ पर मौझद हम आपको तस्वीरों देखा रहें कि हैली पैड तयार किया गया है यहां पर सुरक्षा व्योस्ता बला दी गई है करी सुरक्षा के बीच आज पूरा दावरा मुख्यमंत्री योगी आधितनात का है आयोध्या में तमाम जो विकास की योजनाए हैं तभी योजनाओं का निरिचार करेंगे समीच्छा बैठा करेंगे लेकिन उसके पहले जो तैयारिया हैं हम आपको तस्वीरों दिखा दे कि हम आपको बताथे कि दूशी तरफ यह हेली पैड इस थल है यहां पर मुख्यमंती होगी आधितरात का जो हेली काप्टर उतरेगा उसके बाद सीधे राम जन्म भूमी हनमांगडी का दर्सङ पूजन के लिए जाएंगे उसके आउठता ही आयोधा कि उन तमाम विकास की योजनाए को का निरिच्छड करेंगे जो 30 दिसंबर को देश की पधान मंत्री नरिद मोदी के द्वारा लोकारपड किया जाना है जिसका लोकारपड किया जाना है उसकी निरिच्छड के लिए आज मुकमन्तरी आने वाले हम आपको यह बताने कि एक और तस्वीर राज साध बनाए जा रहे हैं दोनों लगवग यहां पर तीन हैली पैड अस्थान होंगे जहां पर मुकमन्तरी सहीत तमाम अतितियों का जो हैलीकाप्टर उतरेगा उसके साथ साथ जो है जो 30 दिसंबर को प्रणा मंत्री आयोध्या होगे आयोध्या में दर्सन पूजन करेंगे रेल आयोध्या में तमाम परियोजनाओं का जो निरिचार करने के लिए उत्तर परदेश के मुक्हमंत्री योगी आधितनाथ अपसे थोड़ी देर बाद यहां पहुचने पहुचेंगे अधिता सत्रगास जी मीडिया के लिए